Hello students, welcome to Mr. Introdent YouTube channel and today in this video we'll be covering Jean Bodin's theory of revolution. This is the part two video of Jean Bodin's political thought. इससे पहले वाली वीडियो में हमने उनका जो भी लाइफ एंड टाइम था, उनके जो मेजर वर्क्स थे एंड उनकी जो सबसे इम्पोर्टेंट थे that is theory of sovereignty, उसको कवर कर लिया है। उस वीडियो की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप लोग उसे ज़रूर देख लीजिएगा। तो उससे आपका जीन बोदिन का जितना भी पॉलिटिकल थॉट है वो काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा। अब हम इनकी theory of revolution देखेंगे, forms of revolution, क्या causes होते हैं revolution के, and also in the end we'll see कि remedies क्या है revolution के लिए। ठीक, so let us start this video.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.
सबसे पहले हम लोग देखेंगे बोदिन्स theory of revolution. ठीक, the last important phase in Bodin's political philosophy are his ideas on occurrence of revolution. ठीक, revolution कैसे होता है, क्यों होता है, किस तरीके से ये आगे बढ़ता है, revolution जो एक बार स्टार्ट हुआ है उसकी क्या क्या स्टेजेस होती हैं, ठीक, और क्यों ये ज़रूरी है, इस बारे में भी बोदिन ने बात की है, उसको भी हम लोग जानेंगे। और किस तरीके से इसका एक रेमेडी कैसे हम लोग फाइंड कर सकते हैं या किस तरीके से revolution होने को रोका जा सकता है, उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। His ideas on revolution resemble very closely with those of Aristotle. ठीक, एरिस्टोटल से काफ़ी सिमिलर है कुछ हद में है इनका जो revolution का आइडिया है, and he borrowed from the latter to some extent. इन्होंने कहीं ना कहीं से आपका जो एरिस्टोटल की theory of revolution है उसी से कुछ ना कुछ कंसेप्ट अपना बोरो किया हुआ है। ठीक, but unlike Aristotle he believes that transformation of states are inevitable. ठीक, ये क्या कहते हैं कि जो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्टेट है, यानी with time, with the passage of time आपका जो स्टेट है वो इवॉल्व करेगा ही करेगा। ठीक, इनएविटेबल है उसका ट्रांसफॉर्मेशन, यानी इनएविटेबल यानी ये कि निश्चित है पूरी तरीके से कि स्टेट्स जो है वो एक टाइम के बाद ट्रांसफॉर्म करेंगे ही। ठीक, and that men should direct their attention to the regulation of manner of change and not to the prevention of change itself. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है आपका, जो आपको पता होना चाहिए कि बोदिन क्या कहना चाहते हैं कि जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो तो हो गई, बदलाव, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि बदलाव प्रकृति का नियम है, ठीक, या परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, उसी तरीके से बोदिन ने क्या कहा है कि चेंज या फिर transformation of state, transformation of form of government या फिर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ रूलर, चाहे वो मोनार्की हो, अरिस्टोक्रेसी हो, चाहे वो आपका कोई भी दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, डेमोक्रेसी हो, टिरेनी हो, उन सब में ट्रांसफॉर्मेशन तो आएगा, that is inevitable, changes ज़रूर आएंगे। ठीक, तो लोगों को ये नहीं सोचना चाहिए कि हम लोग इस चेंज को आने से कैसे रोके या फिर चेंज ना आए या फिर किस तरीके से चेंज को बिल्कुल मिटा दिया जाए, ठीक, कम्प्लीटली अगर चेंज आ भी गया तो उसे डिस्ट्रॉय कर दे, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है और ऐसा लोगों को सोचना भी नहीं चाहिए इस बारे में, बल्कि उन्हें क्या करना चाहिए कि किस तरीके से ये वो रेगुलेट कर पाए the manner of change and the prevention of and not the prevention of change itself. ठीक, चेंज होने से रोकना नहीं चाहिए, बल्कि ये वो क्या करना चाहिए, एक रेगुलेशन उनको करना चाहिए, या फिर आप कह सकते हैं किस तरीके से वो चेंज होगा जो कि लोगों के बेटरमेंट के लिए हो पाए। ठीक, ऐसे मैनर को वो लोग को रेगुलेट करना चाहिए, रेगुलेट करना चाहिए। ठीक, हर किसी को इस बारे में दिमाग लगाना चाहिए दैट कि यार चेंज को रोकना नहीं है, चेंज तो होगा ही, चेंज का होना तो इनएविटेबल है, बट वो किस तरीके से हो रहा है, लोगों का भला हो रहा है कि नहीं, लोगों के प्रॉफिट के लिए हो रहा है कि नहीं, इस चीज़ को हम लोग को रेगुलेशन में लाना चाहिए। बोदिन क्या कहते हैं कि स्टेट जो है वो एक ह्यूमन लाइक है, ठीक, ह्यूमन बींग्स की तरह है, यानी ये धीरे धीरे ग्रो करता है, फिर डिक्लाइन करता है, फिर आपका देखिए यहाँ पर मैंने एक फिगर लिया अपने हैंड रिटन नोट से, जिसमें यहाँ पर मैंने दिखा हुआ है जैसे जो मैन है वो क्या होता है, ग्रो करता है, मच्योर होता है, डिक्लाइन करता है और डीके कर जाता है। ये इस तरीके से स्टेजेस से ग्रो करता है, फिर मच्योर होता है, फिर डिक्लाइन होता है, फिर डीके हो जाता है। ठीक, या फिर ये एक और छोटा सा ग्राफ टाइप का है जिसमें वो ग्रो कर रहा है, फिर मच्योर, फिर डिक्लाइन, फिर डीके। ठीक, इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। ग्रो किया, फिर एक पीक पर आकर मैच्योर हुआ, यहाँ पर एक पॉइंट हो सकता है मैच्योरिटी का, ठीक, फिर डिक्लाइन होने लगा, फिर यहाँ पर आकर आपका डीके हो गया ये। ठीक, तो ये डीके, ये डिक्लाइन, ये मैच्योर एंड ये ग्रो का पॉइंट हो गया। ठीक, ये केवल एक फिगरल रिप्रेजेंटेशन है, बाकी मैंने अपने जो हैंड रिटन नोट्स हैं उनमें बहुत और भी छोटे छोटे फ्लो चार्ट्स बनाए हुए हैं, उनमें कई सारी मैंने छोटे छोटे ऐसे अट्रैक्टिव फिगर्स बनाए हुए हैं जिससे आपका जो आंसर है तो वो थोड़ा और बेटर हो जाएगा। क्योंकि मुझे पता है जो मेरे वीडियोज़ देख रहे हैं वो ज़्यादातर अपने जो भी अंडर ग्रेजुएशन के एग्जाम्स हैं या उसी के लिए वो लोग पूरा अपना वीडियो देखते हैं ताकि वो लोग अपना आंसर्स प्रिपेयर कर पाए। तो अगर आपको मेरे हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप लोग मेरे telegram channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ पर मैंने ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप को, वहाँ पर मैंने अपने सारे hand written notes already PDF form में अपलोड किए, तो वहाँ से आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब देखते हैं टॉपिक पे आते हैं कि स्टेट जो है वो ग्रो करता है, ठीक, मैच्योर होता है, फिर डिक्लाइन करता है, फिर आपका डीके हो जाता है। These changes are more frequently involuntary though they may be voluntary as when one sovereign prince willingly submits to the sovereignty of an overlord. ठीक, ये जो चेंजेस है वो इनवॉल्यूंट्री होते हैं, किसी के बस में नहीं होते, ये धीरे धीरे होता ही रहता है। ठीक, लेकिन कई बार क्या होता है कुछ लोगों की वजह से ये भी, यानी कुछ वॉलंटरी एक्शंस की वजह से भी स्टेट्स का ट्रांसफॉर्मेशन होता है। जैसे कोई अगर प्रिंस है वो अपने से कोई ओवरलॉर्ड के आगे खुद ही अपनी जो सॉवरेनिटी है उसे सरेंडर कर देता है, खुद ही ट्रांसफ़र ऑफ पावर हो जाता है, तो फिर उससे हम लोग क्या मानेंगे, जो चेंज आया है वो कैसा है आपका, वो एक तरीके का वॉलंटरी एक्शन से आया है, ठीक। These changes in the states may be either so slow and gradual that one hardly notices, ठीक। या तो ये बहुत धीमे धीमे मतलब स्टेट चल रहा है, धीरे धीरे लोगों का आप कह सकते हैं लोगों की विचारधारा ओपिनियन बदल रही है, धीरे धीरे डेवलपमेंट हो रहा है, या धीरे धीरे लोग चेंज की तरफ बढ़ रहे हैं, या फिर एकदम से कोई बड़ा सा रिवॉल्यूशन हो गया और अचानक से सारी डेमोक्रेसी बदल गई, बिल्कुल मान लीजिए किसी दूसरे फॉरेन पावर ने अटैक कर दिया आपके कंट्री पे, आप पहले डेमोक्रेटिक थे, अब आपके ऊपर एक तरीके की टिरेनी हो गई, या फिर आप कह सकते हैं ऑटोक्रेटिक कोई रूल चला गया है। तो ये क्या है, ये एक सडन वायलेंट ब्लो की तरह होता है। और इसी में बोदिन इसी को ज़्यादा एक तरीके का रिवॉल्यूशन मानते हैं, या फिर आप कह सकते हैं इसी में बोदिन ज़्यादा इंटरेस्टेड है, इसी की ये बात कर रहे हैं कि किस तरीके से अचानक से एक बार में रिवॉल्यूशन आ जाता है, या एक बार में कोई बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन अगर स्टेट में, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन तो होता ही रहता है, वो जो आपका परिवर्तन है वो तो प्रकृति का नियम है, आपका स्टेट धीरे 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 कुछ ना कुछ ग्रो करेगा ही, कुछ ना कुछ उसमें चेंजेस आएंगे। बट जो एक सडन अचानक से कुछ होता है, कुछ लोगों ने रिवोल्ट कर दिया, सरकार बदल गई या कुछ हो गया, ऐसा कुछ बड़ी चीज़ हो गई, ठीक, अंग्रेज़ों का शासन जैसे इंडिया से हटाने के लिए बहुत बड़ा एक रिवॉल्यूशन हुआ था, जो आप जानते हैं 1857 का रिवोल्ट हुआ था, ठीक, वो सक्सेसफुल हुआ नहीं सक्सेसफुल हुआ, जो भी चीज़ें थी ये, बट वो कहते हैं एक सडन वायलेंट ब्लो था, ठीक। तो इस तरीके के रिवॉल्यूशंस के ही बारे में कौन, बोदिन बात करते हैं। तो theory of revolution क्या कहती है, Bodin was very clear that the society is always undergoing constant changes and revolution could take place, इसे हमने पहले ही डिस्कस किया है, either slowly और violently, but all in all circumstances it was bound to change not only laws, religion etcetera but also the location of sovereignty. देखिए यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है ये कि लोकेशन ऑफ सोवरेनिटी भी बदलनी चाहिए, यानी जो पावर का चेंज है, जहाँ जहाँ पर लोकेशन ऑफ सोवरेनिटी नहीं चेंज होती है, फिर पावर जो है वो किसी और के हाथ में नहीं आती है, तो वहाँ पर उसको वो प्रॉपरली रिवॉल्यूशन मानते ही नहीं है। बोदिन कहते हैं ये तो रिवॉल्यूशन कुछ हुआ ही नहीं, जहाँ पर पावर चेंज नहीं हुई या फिर सोवरेनिटी की लोकेशन नहीं बदली, वो तो रिवॉल्यूशन नहीं है भैया, ठीक। There is no revolution in technical sense if sovereignty remains unchanged, and if sovereignty has change its location there is a real revolution, ऐसा बोदिन कहते हैं, ठीक। The revolution can come by human, natural और डिवाइन रीजंस, इसको हम लोग आगे देखेंगे। कॉजेज ऑफ revolution में हमने ए, अभी बात करनी है कि क्या होते हैं आपके ह्यूमन रीजंस, क्या हो सकते हैं आपके नेचुरल और क्या होते हैं आपके डिवाइन रीजंस, ठीक। Human revolution promotes freedom of expression, non censorship of news, freedom of right to liberty and property, ठीक। ये क्या है, ये सब आपको जो ह्यूमन आपका रिवॉल्यूशन आता है वो बेसिकली किस चीज़ को प्रमोट करता है, आपके फ्रीडम को प्रमोट करता है, आपकी लिबर्टी को प्रमोट करता है, आपका नॉन सेंसरशिप ऑफ न्यूज़ को प्रमोट करता है, यानी इन सब चीज़ों के लिए ह्यूमंस लड़ते हैं या फिर इन सब चीज़ों के लिए ह्यूमंस रिवोल्ट करते हैं, ठीक। और फिजिकल जो एनवायरनमेंट है उसका भी एक ग्रेट इन्फ्लुएंस होता है आपके ऊपर। सोशल Social problems more particularly of confiscation of property, religious intoleration, ठीक, कहीं पर बहुत ज़्यादा अगर किसी एक प्रत-, एक पर्टिकुलर धर्म के ऊपर या किसी एक रिलीजियस कम्युनिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है तो वहाँ पर आपका ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है। अच्छा, अब क्या है, अनलाइक प्लेटो और idealistic philosopher Bodin believed in equality of wealth and distribution of, uh, wealth because according to him inequality is the main cause of revolution. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब मेन कॉज ऑफ revolution है, ठीक, जैसे हमने बात किया कहीं पर एक किसी पर्टिकुलर रिलीजियस कम्युनिटी के ऊपर अगर अत्याचार हो रहा है वो भी एक तरीके की इनइक्वालिटी है ना, तो इनइक्वालिटी, इनटॉलरेशन, इन्हीं सारी चीज़ों से आपका रिवॉल्यूशन स्टार्ट होता है। इन्हीं सारी चीज़ें यही लोगों को क्या एहसास दिलाती है कि हमारे साथ गलत हो रहा है या फिर हमारे नेचुरल राइट्स को नहीं प्रोटेक्ट किया जा रहा है या फिर हमारे साथ कुछ तो ऐसा हो रहा है जिसके लिए हमें आवाज़ उठानी चाहिए, हमें रिवोल्ट करना चाहिए और सॉवरेनिटी की लोकेशन को बदलना चाहिए। मोनार्क है तो डेमोक्रेसी की तरफ जाना है, डेमोक्रेसी है तो कोई और दूसरी बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की तरफ हमें मूव करना चाहिए, ठीक, क्योंकि हमारे साथ गलत हो रहा है। तो यही जो इनइक्वालिटी की भावना है, ठीक, इनइक्वालिटी की ही जो भावना है वही आपका रिवोल्ट करने पे मजबूर करती है, ठीक। forms of revolution में ये दो तरीके की forms of revolution बताते हैं, एक तो अल्टीरियो, एक कन्वर्जियो। बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई बहुत डीप एक्सप्लेनेशन नहीं है। When a change is effected in the system of laws, religion, social and political institution, the revolution is designated as altero. Alter का मतलब ये होता है बदलाव, ठीक, बदल जाना, ठीक। अल्टर का मतलब क्या होता है, चेंज होना, ठीक, यानी जब लॉ, रिलीजन, सोशल और पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस बदल जाते हैं तब वहाँ पर क्या होता है, आपका अल्टीरियो होता है। कन्वर्जियो में क्या होता है कि when a change is effected in the location of sovereignty, that is monarchy changes in aristocracy or aristocracy in democracy, the revolution will be termed as conversio, though everything else including laws and religion remain untouched, ठीक। अब कन्वर्जियो क्या होता है कि इसमें सिर्फ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बदली है, बाकी जो रिलीजियस थिंकिंग थी, जो लॉज थी, जो रिलीजन था, जो भी बाकी सारी चीज़ें थी आपकी पॉलिटिकल सोशल इंस्टीट्यूशन सब वैसा ही है, सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बदल गई। पहले कोई राजा था, अब राजा की जगह डेमोक्रेसी हो गई, प्रजातंत्र हो गया, या फिर ऑटोक्रेसी हो गई, या फिर कुछ और आपका एरिस्टोक्रेसी हो गई, ठीक, बस इतना होता है। अल्टीरियो में सब कुछ बदल जाता है, ठीक, लॉ रिलीजन सब, राजा भी बदल जा रहा है आपका, पूरी तरीके से सारी चीज़ें बदल जाती है, ठीक, रिलीजन भी बदल जा रहा है, लॉ भी बदल जा रहा है, सब कुछ बदल रहा है, ठीक। लेकिन कन्वर्जियो में बाकी सब चीज़ें वैसे ही रहती हैं, सिर्फ और सिर्फ आपका सॉवरेनिटी की लोकेशन बदल जाती है। यहाँ पर देखिए सॉवरेनिटी की लोकेशन का ही मतलब क्या है, सॉवरेनिटी सॉवरेन के पास होती है और सॉवरेन ही आपका अल्टीमेट पावरफुल होता है, ठीक, एक जो सबसे सुपीरियर है उसी को हम लोग सॉवरेन कहते हैं और उसी के बाद सॉवरेनिटी होती है। जब वही बदल जाएगा बंदा कि सबसे ज़्यादा पावर किसके पास है, गवर्नमेंट जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है उसके पास, या फिर किसी मोनार्क के पास, या फिर किसी एरिस्टोक्रेट के पास है, तो वो क्या हो जाएगा आपका सॉवरेनिटी की लोकेशन हो जाएगी, ठीक।
नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कॉजेज ऑफ revolution की हमने बात की थी। सबसे पहला कॉज होता है डिवाइन कॉजेज। बहुत ईजी है, इसमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। डिवाइन कॉजेज क्या होते हैं? जब कुछ गॉड की मर्जी से होता है, गॉड की मर्जी से क्या होता है, जैसे जो डायरेक्ट जजमेंट ऑफ गॉड होता है विदाउट एनी इंटरमीडिएट ऑपरेशन और बाय ऑर्डिनरी कैजुअलिटी, वो क्या होता है आपका डिवाइन कॉज होता है, ठीक। नेचुरल कॉजेज revolution के क्या होते हैं? In natural causes he discusses the influence of heavenly body like position of star, ठीक, क्लाइमेट, क्लाइमेट जैसे कि आपका water, soil, altitude, hued, laws, custom and forms of state, ये सभी क्लाइमेट में आ जाता है, ठीक। लॉ, कस्टम और फॉर्म ऑफ स्टेट भी आपका क्लाइमेट में होता है। इन सब की वजह से अगर किसी तरीके का रिवॉल्यूशन होता है तो वो आपका नेचुरल रिवॉल्यूशन है। ह्यूमन, ह्यूमन कॉजेज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें क्या हो सकता है, डिफरेंस ऑफ रिलीजियस फेथ हो सकता है, लोगों में आपस में ये आप कह सकते हैं रिलीजन के नाम पे रिवॉल्यूशन हो सकता है, ठीक, या फिर अनलिमिटेड फ्रीडम ऑफ डिस्कशन, ठीक, या फिर राइट टू बियर आर्म्स, इन सब चीज़ों के लिए लोग लड़ते हैं, इसके लिए रिवोल्ट करते हैं, ठीक। ये रीजंस नहीं है, आप कह सकते हैं इसके लिए, ठीक, ये एक तरीके के कॉजेज हैं, ठीक, इसके लिए यानी कि उन्हें अनलिमिटेड फ्रीडम मिले, उन्हें राइट टू बियर आर्म मिले, ठीक, जो या फिर great inequalities in position of wealth है उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए होता है, या फिर too drastic changes in system of law, इन सबको ख़त्म करने के लिए आपका ह्यूमन रिवॉल्यूशन अकर करता है, ठीक। लास्ट हम लोग देखेंगे remedies for the revolution. अब remedies कहाँ से लाएंगे हम लोग revolution के लिए, उसको भी बोडिन सजेस्ट करते हैं कि Bodin like Aristotle suggest many remedies for the prevention of revolution. वो क्या कहते हैं कि देखो, इसको एक एग्जाम्पल के साथ हम लोग समझेंगे कि एक जो स्टेट्समैन है, ठीक, स्टेट्समैन यानी जो राजा है या जो भी एक सरकार है, ठीक, वो एक फिजिशियन की तरह होती है। अब लेकिन हर एक अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग बीमारी हो सकती है, अलग-अलग इंसानों को अलग-अलग बीमारी होती है, ठीक। आपको मान लीजिए शुगर की बीमारी है, किसी को ड-, अ, ब्लड प्रेशर की बीमारी है, किसी को कैंसर है, किसी को टीबी है, तो अलग-अलग लोगों की अलग-अलग बीमारी है। अगर एक ही फिजिशियन है, एक ही वैद्य है, ठीक, वो एक ही गोली सबको नहीं दे सकता है ना, उसको अलग-अलग ट्रीटमेंट सबका करना पड़ेगा, ठीक। तो उसी तरीके से हर एक रिवॉल्यूशन के अपने कॉजेज़ होते हैं, अपने forms होते हैं और अपनी अपनी रेमेडी भी होती है, ठीक। किसी भी रिवॉल्यूशन को एक किसी रेमेडी से सभी रिवॉल्यूशंस को आप नहीं क्योर कर सकते हैं, ठीक। तो ये क्या कहते हैं, therefore it is folly to, uh, sorry, states vary among themselves just as much as individual men do, ठीक, यानी स्टेट्स भी अलग-अलग होते हैं जैसे कि अलग-अलग इंसान होते हैं, ठीक। Therefore it is folly to try to apply the same rules identically in all illness, ठीक, सभी बीमारियों में एक ही तरीके का आप रूल या एक ही तरीके का चिकित्सा नहीं कर सकते हो। The form of state in a word must vary with the situation just as character of building is adjusted by good architect, ठीक, यानी अलग-अलग तरीके की remedies अलग-अलग revolution को क्योर करने के लिए चाहिए होती है। बस यही इन्होंने मेन बताया और बाकी जो भी लिखा हुआ है सब बे-, वेस्ट है, ठीक, सब लिखने भर का है, आप याद कर लीजिए, उसको लिख लीजिए। समझने में इतना ही था कि जैसे स्टेट्स अलग-अलग होते हैं वैसे जैसे सॉरी जैसे लोग अलग-अलग होते हैं वैसे स्टेट भी अलग-अलग होते हैं, लोगों की बीमारियां अलग-अलग होती हैं, तो तो उनका ट्रीटमेंट भी अलग अलग होना चाहिए। वैसे स्टेट में रिवॉल्यूशन अलग अलग तरीके से होते हैं अलग अलग कॉजेज़ की वजह से होते हैं, तो उनको आ, उनकी रेमेडी या उनको ट्रीट करने का तरीका भी अलग अलग होता है, ठीक। रिमूवल ऑफ पॉवर्टी, ठीक, यानी गरीबी मिटाना, इनइक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी यानी सभी को अपॉर्चुनिटी के प्रॉपर चांसेस देना, appointment of right type of magistrate, ठीक, ठीक तरीके का जो मजिस्ट्रेट हो या फिर आप कह सकते हैं जो भी ब्यूरोक्रेट्स हैं या जो भी हाई ऑफिशियल्स हैं सरकार के, ठीक। रिलीजियस टॉलरेशन, ठीक, यानी कोई भी किसी भी तरीके का कम्युनल वायलेंस ना होना या फिर रिलीजन में आपका टॉलरेशन होना चाहिए। Limited and qualified freedom for discussion, देखिए ये अनलिमिटेड फ्रीडम फॉर डिस्कशन नहीं देते, क्योंकि ये क्या कहते हैं कि जो अनलिमिटेड फ्रीडम ऑफ डिस्कशन है वो भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करता है इन सब चीज़ों में, ठीक। अब अगर आपके पास बिल्कुल अनलिमिटेड फ्रीडम है, आप कहीं भी किसी के बारे में कुछ भी बोल रहे हैं, कुछ भी आप अफवाह फैला रहे हैं, कुछ भी चीज़ें कर रहे हैं, गलत चीज़ें बता रहे हैं, तो उससे भी एक तरीके का रिवोल्ट हो सकता है। या फिर, फिर आपको जैसे पता होगा कि 1857 रिवोल्ट की जैसे मैंने पहले बात की थी, तो उसमें भी क्या हुआ था कि एक तरीके का, मुझे नहीं पता कि रूमर था कि क्या, बट एक जो न्यूज़ फैली थी दैट कि आपका जो मंगल पांडे के टाइम पे भी फैली थी, जिसकी वजह से रिवोल्ट हुआ था कि जो कार्ट्रिजेस जो यूज़ हो रहे हैं वो एनिमल फैट से बना हुआ है। तो इस तरीके से आप क्या कहते हैं कि बोदिन ने क्या बोला है कि एक limited and qualified freedom of discussion होना चाहिए, क्योंकि कई बार बहुत ज़्यादा डिस्कशन या बहुत ज़्यादा अनलिमिटेड फ्रीडम की वजह से भी क्या हो जाती है, प्रॉब्लम्स हो जाती, कोई कुछ भी बोलता है, गलत लोग भी अपनी चीज़ों को प्रोपोगेट करने लगते हैं, ठीक। Guarding against radical changes in system of law are the remedies. Although 1857 का जो रिवॉल्ट था that was very important for our country and उसमें जिन्होंने भी फाइट किया था दे आर वेरी मच आप कह सकते हैं ऑनरेबल है and we always salute those people, ठीक। अब देखते हैं हम लोग guarding against radical changes in system of law, ठीक। ये सारी चीज़ें जो रेडिकल जो अचानक से बहुत ज़्यादा बदलाव होते हैं उन सब की पे भी रोक लगानी चाहिए। ये सब कुछ प्रॉपर remedies है जो कि रिवॉल्यूशन के लिए बोदिन ने सजेस्ट किया। आप चाहे तो इसको अलग-अलग एक एक पॉइंट बना करके भी अपने आंसर की लेंथ को इंक्रीज़ कर सकते हैं, क्योंकि आपको समझ में आ गया है तो आप उसको अपने आप से भी, भी लिख सकते हैं, ठीक। एक एक पॉइंट अलग-अलग आप बना करके उसे लिखा जा सकता है। Different remedies for different states under different situation may be recommended, ऐसा कौन कहते हैं आपके बोदिन कहते हैं। He said what is sauce for the goose may not be sauce for the gander, ठीक। तो ये तो एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लाइन मुझे लगी, इस वजह से मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया। So this was all about Jean Bodin's theory of revolution. अगर आपको कोई भी डाउट्स है आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। इस वीडियो के हैंड रिटन नोट्स के लिए आप लोग मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you for watching.